क्या आप जो भी पढ़ते हैं उसे भूल जाते हैं? क्या एग्जाम में आपके अच्छे नंबर नहीं आते हैं? या आपको ऐसा लगता है कि आपका याददाश्त ख़राब है? तो इस वीडियो में आपको उसका समाधान बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं द पावर ऑफ Revision, कि Revision का पावर क्या है। तो मैं इसे कुछ पहले आपको समझा लेता हूँ Revision के बारे में कि अगर कोई भी काम को आप लगातार कुछ दिन के बाद करते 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 रहते हैं ना, तो आपको आसानी से याद हो जाता है। जैसे कि इसका मैं आपको एक, एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए किसी से आप बाज़ार में एक दिन मिलते हैं तो आप देखते होंगे कि दस दिन के बाद आप उसे आराम से भूल जाते हैं। लेकिन वही व्यक्ति से अगर आप दस दिन के बाद दोबारा मिले, फिर दोबारा मिले दस दिन के बाद, तो धीरे धीरे वो व्यक्ति आपको याद हो जाता है। होता है ना ऐसा आपके साथ? तो वही चीज़ उस टाइम हम लोग को ब्रेन में जो काम करता है उसी को हम लोग बोलते हैं Revision. तो मैं आपको आज Revision के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि किसी भी चीज़ को आप जो पढ़ते हैं उसे आप किस प्रकार से अच्छे तरीके से याद रख सकते हैं। तो चलिए मैं उसका कुछ मेथड आपको बता देता हूँ। तो मेथड नंबर वन में आता है कि मान लीजिए आप कुछ भी पढ़ते हैं, चाहे स्कूल में आपको जो भी चीज़ पढ़ाया जाता है उसे आपको सेम डे, वही दिन आपको दोबारा घर में जाके ज़रूर उसे पढ़ना है। जी हाँ, आपको उसको ज़रूर पढ़ना है सेम डे, ठीक है। ये था पहला तरीका कि आपको ये करना ही है कि आपको स्कूल में जो भी पढ़ाया गया हो, चाहे ट्यूशन में जो भी पढ़ाया गया हो, उसे आपको घर में जाके दोबारा ज़रूर पढ़ना है या देखना है, ठीक है। अब चलिए मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ सेकेंड नंबर का। तो वो है कि आपको जो भी स्कूल में पढ़ाया गया था उसे तो आप सेम डे तो ज़रूर पढ़ेंगे, लेकिन उसके अलावा आपको एक सप्ताह के अंदर या एक सप्ताह के बाद सेवन डेज़ में कभी भी आपको दोबारा उसे रिपीट ज़रूर करना है पढ़ने के लिए। मान लीजिए मैं आपको इसे समझा देता हूँ कि मान लीजिए आपने आज पढ़ा मंडे को, ठीक है, आपने पढ़ा मंडे को, ठीक है, तो आपको कम से कम कोशिश करना है कि आपको इसे सैटरडे या संडे को आपको दोबारा इसे रिपीट ज़रूर कर ही लेना है सेवन डेज़ में। तो वही था once a week, same day आपको तो स्कूल में जो पढ़ाया जाएगा उसे आपको घर में आकर सेम डे ज़रूर पढ़ना है। दूसरा, आपको उसे एक सप्ताह के अंदर या एक सप्ताह कंप्लीट होने पे उसे आपको एक बार Revision ज़रूर कर लेना है, ठीक है। ये हो गया टू टाइप, टू मेथड, ठीक है। अब देखते हैं मैं आपको नया क्या बताता हूँ। अब मैं आपको बताता हूँ कि जो आपने पढ़ा सेम डे, जिसे आपने पढ़ा वंस ए वीक, उसी को आपको एक महीने के बाद दोबारा ज़रूर खोल के देखना है। जी हाँ, वंस ए मंथ। अगर आप ये बस तीन तरीका अपनाते हैं, same day, once a week, once a month, तो आप देखेंगे कोई भी चीज़ पढ़ा हुआ आप कभी नहीं भूलेंगे। जी हाँ, आप जो भी चीज़ पढ़िएगा वो आपको ज़रूर याद हो जाएगा और आपका एग्जाम में अच्छा नंबर आएगा। आप इसे एक बार ज़रूर करके देखिएगा और कमेंट सेक्शन में आके बताइएगा कि ये काम करता है या नहीं करता है।
ये अधिकतर बच्चों के साथ मैंने देखा है कि बहुत सारा चीज़ बच्चे लोग जी जान लगाते हैं और पढ़ते हैं, ठीक है। मान लीजिए किसी चीज़ को पूरा क्वेश्चन आंसर का पूरा क्वेश्चन का आंसर याद कर लेते हैं, लेकिन फिर वही होता है कि 10 दिन 15 दिन के बाद वो भूल जाते हैं। लेकिन जब आप उसे करेंट में पढ़ाइएगा तब उनको पूरा याद रहता है। तो इसका कमी कारण होता है कि वो Revision घर में करते ही नहीं है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताया हूँ कि Revision करने का सही तरीका क्या होता है। सबसे पहले आपको सेम डे Revision करना है, दूसरा आपको वंस अ वीक करना है, तीसरा आपको वंस अ मंथ करना है। मंथ में अगर आप ये तीन प्रकार से अगर Revision कर लेते हैं, सेम डे, वीक और मंथ में, तो देखिएगा कि आपको वो क्वेश्चन आराम से याद रहेगा। जी हाँ, आपको वो क्वेश्चन आराम से याद रहेगा। इससे आपका नंबर भी ज़्यादा आएगा। ये तो बात है ये है कि आपका नंबर एग्जाम में धीरे धीरे करते करते बढ़ जाएगा। प्लस आपका ब्रेन भी थोड़ा इंक्रीज होता जाएगा, सोचने की शक्ति भी उससे बढ़ते जाएगा और याददाश्त करने का जो स्पीड होता है वो भी थोड़ा सा स्पीड हो जाएगा, ठीक है। तो आपको आपको आई होप आपको यह वीडियो समझ में आया होगा और आप जान गए हो कि Revision हम लोग को कैसे करना है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को लाइक करके और अपने फेसबुक में पोस्ट कर दें, फेसबुक व्हाट्सएप में शेयर कर दें ताकि अधिक लोग इसका फ़ायदा उठा सकें। और अगर आपको कुछ पूछना है इससे संबंधित तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दे दूँगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।